नमस्कार दोस्तों यूपी पीस्टी डेली नीज में आप सभी लोग का स्वागत है तो जिहां दोस्तों उत्तर प्रदेश लोक्षवाइप की तरफ से आज आए कई नोटिफिकेशन जैसा कि बीओ PCS 2020, RO2016 के साथ में PCS 2019 की तारीक में भी हुआ परिवर्तन क्या रहा है आप सभी का कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा ये कई नोटिफिकेशन आए जिसमें PCS 2020 के लिए कहा गया RO2016 लिए कहा गया कि जो ऐसे अभीर्ती हैं जो कहीं सलेक्ट हो गए हैं और COVID-19 के दिश्टीगत अथवा अन्यकारणों से यानि कि कहीं सलेक्ट हो गए हैं तो वो अपना जो है अभीर्तन वापस ले सकते हैं इसकी एक तारीक भी बताई गई कि 10 अगस तक अपना अभीर्त इसकी तारीक में परिवर्तन हुआ जो की 22 सेतंबर को कराने का कहा गया है तो आईए उसको थोड़ा सा देख लेते हैं आयो की जो आई है उसमें 2019 PCS मेंस के लिए आप सभी लोग की जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या सोचते हैं आप सभी बाकी समय के अनुसार जो भी चीजें हो रही है या होंगी वह सही ही होंगी बस आप तो भी लोग भैर बनाके रखें देखें देखें प्रिशित कराय जाने का निड़ाय आयोग ने लिया है और जिसके संबंद में विस्तित परिशा का रेक्रम समय जारी किया जाएगा बा आयोग ने देखा और समझा कि PCS 2019 में इसकी परिश्चा की तारीफ को बदलना चाहिए तो उसने बदला और 2019 की परिश्चा को बदला और काफी अभिरती से खुस भी होंगे और काफी खुस होंगे सभी खुस होंगे और बाकी अन्य जो निउस आई हैं उनके लिए भी अच है कि अगर अभ्यर्थन वापस लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं तो आयोग एक प्रकार से आप सभी लोग के लिए सही काम करे रहा हैं और जैसा भी आप सभी लोग की राय हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं यहीं छोटा सा वीडियो आप सभी लोग के फाइनल तो यहां दोस्तों बहुत बहुत दन्यवाद